टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं, उसके लिए जो cross multiplication method है उसके बारे में आज चर्चा करते हैं। जैसे कोई इक्वेशन है A one x plus B one y is equal to C one, ये एक इक्वेशन हो गई। और दूसरी इक्वेशन है A two x plus B two y is equal to C two. ये दो इक्वेशन हैं, एक ये है और दूसरी। अब इसको हमें cross multiplication method से सॉल्व करना है। तो देखिए कितना आसानी से आप इस चीज को कर लेंगे, बहुत ध्यान से देखिए, कुछ नहीं करना होता है। पहले हम क्या करते हैं, यहां पर x लिखते हैं और एक लाइन खींचते हैं और इसके नीचे दो ब्रैकेट लगा दें ऐसे, फिर इज इक्वल लगाइए, यहां पर y लिखिए ऊपर और इसके भी नीचे दो ब्रैकेट लगाइए और उनके बीच में माइनस का निशान लगाइए। इज इक्वल टू यहां पर माइनस वन लिखिए और अपॉन करिए और इसके भी नीचे आप दो ब्रैकेट बनाइए और दोनों के बीच में माइनस का साइन बनाइए। इस बस इतना, बस यहां एक बात ध्यान रखनी है कि कोई कहीं किसी क्वेश्चन में यहां माइनस वन लिखा जाता है और कहीं नहीं लिखा जाता है, ये ध्यान रखना है। ये तब होता है जैसे कोई क्वेश्चन गिवन है, यहां पर ये सी वन को इधर कर दिया जाए और बराबर जीरो हो, इज इक्वल के उस पार जीरो हो, बाकी सारी समीकरण लेफ्ट साइड हो, तब यहां पर प्लस वन लिखा जाएगा। ये खास बात है। अब देखिए इन ब्रैकेट्स को हमें फिल करना है कैसे, तो x के नीचे ध्यान रखना है, x के नीचे x के मल्टीपल नहीं लिखे जाते हैं, यानी इस x वाले कॉलम को छुपा लीजिए, ऐसे कर देना है। अब देखिए b, अब इसको इससे मल्टीप्लाई करके इसके जो ये हैं नंबर्स, इनको आप मल्टीप्लाई करके पहले वाले में लिख लीजिए B one C two, B one C two ये लिख दिया, और नीचे से ऊपर का जो मल्टीप्लाई करेंगे दूसरे वाले में लिख देंगे तो हो जाएगा बी टू सी वन, ये मिल गया। अब आइए बी में जब करेंगे y के नीचे, तो इस y, y को छुपाना है आपको। अब देखिए c और उसके बाद इधर यहां से शुरू होगा, ये अगर इधर लिखा होता तो सी वन ए टू, पहले ब्रैकेट में सी वन ए टू ये लिखना है, और फिर सी टू ए वन ये लिख देना है। अब सी वाले ब्रैकेट में इसको छुपाएंगे तो देखिए A one B two, A one B two और नीचे से ऊपर जब जाएँगे तो ए टू बी वन ये लिखना है और इतना लिखने के बाद बस सरल हो गया। अब इक्वेशन में ए बी सी की जगह पर कोई ना कोई नंबर्स लिखे होंगे। यहाँ पर उन नंबरों को साइन सहित मल्टीप्लाई करें। यहाँ मैंने मान लीजिए प्लस लगा रखा है, आपके दूसरे इक्वेशन में जो गिवन होगा वहाँ पर कोई माइनस भी हो सकता है, प्लस भी हो सकता है, तो यहाँ पर ये मल्टीप्लाई करके साइन के साथ मल्टीप्लाई करें। अब ये देखिए सॉल्व हो जाएगा। अब ये स्टेप इज इक्वल टू ये स्टेप, ये इज इक्वल टू ये, दोनों दो इक्वेशन बना लेनी है। तो देखिए x is equal to क्या आएगा, ये अपॉन में है, ये यहाँ ऊपर चला जाएगा, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे। जब देखिए ये माइनस वन हो गया और इनटू में ये पूरा नंबर है, तो यहाँ पर चलिए डायरेक्ट करते हैं, ये माइनस यहाँ पर है तो माइनस वाला प्लस हो जाएगा और प्लस वाला माइनस हो जाएगा, तो ये आगे आ जाएगा B two C one minus B two C नहीं B one C two upon में यही number A one B two minus A two B one, ये आपको x की वैल्यू मिल गई, x बराबर ये आ जाएगा। अब y जैसे लिखना है तो y, y क्या आएगा, y is equal to, देखिए ये नंबर इधर से मल्टीप्लाई होगा तो ये प्लस में हो जाएगा, ये माइनस में हो जाएगा, तो आ जाएगा A one C two minus A two C one upon A one B two minus A two B one. इस तरीके से x और y की वैल्यू आपको मिल जाएँगी। तो ये मैंने यहाँ पर ये अल्फाबेट लिख करके बताने की कोशिश की है कि ये इस तरीके से ये फार्मूले आपको मिल जाएँगे, सॉल्व करना आसान हो जाएगा। लेकिन इस पर आधारित क्वेश्चन जब करना होता है तो यहाँ पर कोई ना कोई गिनतियाँ होंगी, उनको हमें सॉल्व करना होता है। तो आइए उसके बारे में मैं अगला वीडियो बना रहा हूँ जिस पर कुछ सवाल करके दिखाता हूँ। धन्यवाद।